अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं बात करूंगी pregnant cat के केयर के हवाले से, वो भी winter में। Winter में आप किस तरीके से अपने cat की केयर कर सकते हैं अगर आपकी cat pregnant है। अगर आप लोग भी इसी तरह के कोई भी टॉपिक के ऊपर वीडियोस बनाना चाहते हैं, मुझसे बनवाना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि मैं नेक्स्ट किस टॉपिक के ऊपर आप लोग के लिए वीडियो लेकर आऊँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है pregnant cat के हवाले से। आज मैं पूरे डिटेल से आप लोग को pregnant cat के हवाले से बताऊंगी। बहुत छोटी सी वीडियो होगी लेकिन बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। आप लोगों ने कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना, क्योंकि अब से डेली बेसिस के ऊपर जो वीडियोज़ मैं लेकर आऊँगी वो मैं winter के हवाले से ही कोशिश कर रही हूँ, ताकि winter करीब है, कुछ जगह तो आ भी चुकी है और कुछ जगह भी आना स्टार्ट हुई है। तो उसके अंदर जो भी मसले मसाइल आपको प्रॉब्लम्स आ रहे हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं आप लोग के लिए उसके ऊपर वीडियो क्रिएट करके आप लोग को बता दूँगी। पहले तो आप लोगों ने एक चीज़ पे ये ध्यान रखना है कि जब आप अपनी cat की मीटिंग करवाते हो तो उसके बाद आपने वीडियो लाजमी बनानी है, आपने खुद से देखना है कि उसकी प्रॉपर मीटिंग हो गई है नहीं। आप लोग को ये बात पता लग गई कि आपकी cat pregnant है, जिसके कुछ साइन वगैरह होते हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप लोग मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है इस चीज़ की। तो उसके कुछ साइन वगैरह होते हैं, जब आप उस चीज़ से कन्फर्म हो जाए कि आपकी cat pregnant हो गई है और अब सर्दियाँ हैं, तो सर्दियों में जैसे गर्मियों में cat pregnant होती है उसके अंदर केयर करनी पड़ती है, बट सर्दियों में और ज़्यादा cat की जो है ना वो केयर करनी पड़ती है। आप लोगों ने उस हालत में अपनी cat को कभी भी नहलाना नहीं है। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि cat जो pregnant है अगर वो गंदी हो गई है या वो अपने आप को जो है वो आ, मतलब ज़मीन में लेटी रहती है या अपने आप को रोल करती है, ज़मीन में गंदी हो जाती है, तो लोग उसको नहला देते हैं। तो आपने इस तरह की कोई भी गलती नहीं करनी। आपने ड्राई पाउडर या ड्राई शैम्पू वगैरह लेना है, उसके थ्रू आपने अपनी cat को नहलाना है और उसके थ्रू जो है वो आप अपनी cat को जो है वाइप वगैरह होती है ना, उसके थ्रू आप अपनी cat को साफ़ कर सकते हैं। आपको उसको नहलाना बिल्कुल नहीं है। दूसरी चीज़, आपने उसकी डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। सिर्फ ये नहीं करना कि आप उसको सिर्फ ड्राई फूड के ऊपर रख रहे हो और आप कोशिश करो कि अगर आप ड्राई फूड दे रहे हो तो आप किटन में दो, क्योंकि उसके अंदर प्रोटीन ज़्यादा होता है, ना कि अडल्ट में दो, जो कि उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। तीसरी चीज़ ये कि उसके खाने की जो चेंज चेंजेस आने लग जाते हैं, यानी कि अगर वो अभी दो टाइम खाना खाती तो अब वो चार से पाँच दफ़ा खाना मांगेगी। तो pregnant जब cat होती है तो उसके ना वो खाना, उसकी जो क्वांटिटी होती है वो भी बढ़ जाती है और टाइमिंग भी उसकी बढ़ जाती है। और चौथी चीज़ ये है इन्वायरमेंट। आपने इन्वायरमेंट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। क्यों? क्योंकि अब सर्दियां हैं तो cat को सर्दी भी लग सकती है, फीवर भी हो सकता है, फ्लू भी हो सकता है। और प्रेगनेंसी के इस कंडीशन में अगर ऐसा कुछ होता है तो cat बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में भी चली जाती है। और आपने इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि cat को कोई डिजीज़ वगैरह तो नहीं है, यानी कि कोई फंगल इन्फेक्शन वगैरह या कोई दूसरी डिजीज़ है तो आप उसको पहले ही कवर कर, कवर करवा लीजिएगा जब तक वो pregnant नहीं होती उससे पहले ही, क्योंकि जब वो pregnant होगी तो उसके अंदर आप कोई भी ट्रीटमेंट वगैरह नहीं कर सकते। इवन कि आप ना ही उसको वैक्सीनेशन लगवा सकते हो, ना ही डिवॉर्मिंग करवा सकते हो, ना ही कोई दूसरी मेडिसिन वगैरह दे सकते हो। तो आपने इन चीज़ों का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है कि अगर आपकी cat को डायरिया या कोई दूसरी चीज़ें हो रही हैं तो आपने ख़ुद से कोई चीज़ नहीं करनी है, यानी कि आपने उसको ख़ुद से कोई मेडिसिन वगैरह नहीं देखनी है, आपने उसको फ़ौरन डॉक्टर के पास लेकर जाना है।
कोशिश ये करो, मैं तो आप लोगों को यही कहूँगी कि डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखोगे तो आपकी cat की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपकी cat की जो जर्नी होगी, यानी कि प्रेगनेंसी की जो जर्नी होगी, वो बहुत सुकून से गुजर भी जाएगी और आपकी cat के जो बेबीज़ होंगे वो बहुत ज़्यादा हेल्दी होंगे। और उसके आसपास अब वो जो मार्केट में हाउसेज़ वगैरह आते हैं वो आप उसके आसपास रखो, या ऐसी जगह आप उसके लिए, ऐसा इन्वायरमेंट आप उसके लिए बना के रखो जहाँ पे कंबल वगैरह या कोई ऐसे मोटे गद्दे वगैरह रखो जिसके ऊपर वो आराम से सुकून से बैठ सके, लेट सके, सो सके, यानी कि उसको किसी चीज़ का कोई स्ट्रेस वगैरह ना हो। ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरा ये कि जब cat pregnant होती है तो वो आपसे बहुत ज़्यादा क्लोज़ हो जाती है, यानी कि वो अपने ऑनर से बहुत ज़्यादा क्लोज़ हो जाती है, उसके पास रहती है, उससे प्यार करवाती है बार बार। तो आप उसको कोशिश करो अपने पास लिटाओ, अपने पास सुलाओ, उसको खूब सारा प्यार करो, अपने हाथ से खाना खिलाओ। तो उससे होता है कि cat की जो स्ट्रेस लेवल होता है ना वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, क्योंकि वो pregnant होती है तो वो उसकी वजह से भी उसको थोड़ा बहुत स्ट्रेस आ रहा होता है। दूसरा है कि उसका पेट भी लटकना स्टार्ट हो जाता है, उसकी नींद की टाइमिंग जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। और जब मौसम ठंडा होता है, अच्छा होता है, तो उसके अंदर cat जो है ना वो खुद ब खुद ही ग्रो कर रही होती है। उस सूरत में cat को हेयर फॉल भी हो रहा होता है, तो उसकी आपको फिक्र नहीं करनी है। आपने उसकी डाइट का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है। जितनी अच्छी डाइट होगी, कोशिश करो कि होममेड डाइट बना के अपनी cat को दो। मैंने pregnant cat के ऊपर प्रॉपर डाइट रूटीन बताई हुई है, किस तरह से डाइट देनी है, वो वीडियो मैं लास्ट में लगा दूंगी, आप लोग चाहो तो वो जाकर देख सकते हो। उससे आप अपनी cat की हेल्थ को काफ़ी अच्छा कर सकते हो। जब cat अच्छी होगी तो उसकी बेबीज़ भी अच्छे होंगे। और कोशिश करो कि अपनी cat की जो मीटिंग है ना वो तकरीबन वन ईयर पे करवाओ। क्यों? क्योंकि अगर इतनी छोटी cat होगी तो उसको फिर डिलीवर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ऐसा होता है कि प्री मेच्योर बच्चे होते हैं और कभी कभार तो बच्चे मर भी जाते हैं, तो आपने इन चीज़ों का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तीसरी चीज़ ये है कि आपने सप्लीमेंट्स, आप चाहो तो सप्लीमेंट्स भी दे सकते हो। बहुत सारे मार्केट्स में ऐसे सप्लीमेंट्स आ गए हैं cat के लिए जो कि winter में काफ़ी अच्छे होते हैं, आप यूज़ कर सकते हो। उसके फूड के अंदर ऐड करके दे दो, फिश ऑयल वगैरह आप उसको दे दो, तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, उसके हेल्थ के लिए भी अच्छे होते हैं, उसके बच्चों के लिए भी अच्छे होते हैं। आपने उसके पानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर वो पानी नहीं पी रही है, पानी चेंज कर करके दो, या फिर आप उसको सिरेलैक वगैरह भी दे सकते हो। ठंडी चीज़ों को अवॉइड करो, या ठंडी ज़मीन पर अगर वो लेट रही है तो इस चीज़ को भी आपने बहुत ज़्यादा अवॉइड करना है। इसके अलावा आपने प्रेगनेंसी से पहले अपनी cat की डिवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन लाजमी से करवा लेनी है। उससे ये होगा कि आपके जो किटन होंगे ना, यानी कि वो जो बच्चे डिलीवर करेगी वो बहुत ही, उनकी इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा, आपकी cat भी अच्छी रहेगी, हेल्दी रहेगी और बच्चे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी डिलीवर करेगी। और जैसे जैसे उसकी टाइमिंग करीब आती जाए तो आप उसको बार बार चेक चेक करते रहो कि उसके अंदर क्या चेंजेस वगैरह आ रही हैं। और अगर आपको कोई भी चीज़ ऐसी लग रही है कि जो उसके लिए डेंजर है तो आप उसको फ़ौरन ही डॉक्टर को दिखाओ या उसका वीक में चेकअप लाजमी करवाओ। तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।